नमस्कार, लोकसभा चुनाव से जुड़ा capital tv का खास शो बैटल 2024 देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। लोकसभा चुनाव के छठे चरण के लिए 25 तारीख को वोटिंग होनी है, जिसका चुनावी शोर आज शाम थम जाएगा। पर वोटिंग से पहले बंगाल की मुख्यमंत्री Mamata Banerjee बुरी तरह से फंस गई हैं। बड़ा झटका Mamata Banerjee को Calcutta High Court से लगा है। Calcutta High Court ने बंगाल की Mamata Banerjee सरकार को टीचर भर्ती मामले के बाद अब एक और बड़ा झटका दे दिया है। कोर्ट ने 2010 से अब तक जारी लगभग 5 लाख OBC प्रमाण पत्रों को रद्द कर दिया है। हालांकि ये भी साफ किया गया कि 2010 से अब तक नए प्रमाण पत्र के आधार पर जो भी नौकरियां दी गई हैं उन्हें रद्द नहीं किया जाएगा। हाईकोर्ट पहले ही बंगाल में 25,000 टीचरों की भर्ती को रद्द कर चुका है। इसके साथ ही हाईकोर्ट ने यह भी कहा कि इस निर्देश का उन लोगों पर कोई असर नहीं होगा जो पहले ही इस सर्टिफिकेट के जरिए नौकरी पा चुके हैं या नौकरी पाने की प्रक्रिया में है। तो चुनाव के बीच में कैसे Mamata Banerjee कोर्ट के एक बड़े फैसले से फंस गई हैं, बताएंगे आपको। चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital tv के editor in chief DrManishKumar और एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। सर, आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
धन्यवाद।
चुनाव के बीच में ये जो हाईकोर्ट का फैसला आया है, Mamata Banerjee की कैसे मुसीबत बढ़ने वाली है?
मुसीबत ऐसा लग रहा है कि टीएमसी को किसी डायनामाइट के भंडार पर रख दिया गया और डायनामाइट को फायर कर दिया गया है। हैवक क्रिएट हो गया है। क्यों? क्योंकि आप देखिए, कोई भी चीज बहुत ज्यादा किसी चीज की अति हो जाती है ना, अन्याय कभी एकदम एक्सट्रीम जगह पे चला जाता है, तो फिर अपने आप डिवाइन जस्टिस जो है दे कम इनटू प्ले। रावण जो है वो इतना अत्याचारी, इतना ज्ञानी, इतना ये, इतना सब कुछ, लेकिन जब अत्याचार की अति हो गई तो फिर कुछ ना कुछ तो होना। क्या हुआ है इसमें? Mamata Banerjee की ये जो मुस्लिम अपीजमेंट राजनीति है उसका घिनौना चेहरा दुनिया के सामने आ गया। पहले समझ लीजिए मुद्दा क्या है। मुद्दा यह है कि OBC कमीशन जो नेशनल स्तर पे है उसको बहुत सारी कंप्लेंट्स आए। कंप्लेन ये आया कि ये जो OBC रिजर्वेशन के तहत नौकरियां हो या कोई भी हो, एडमिशन हो, उसमें ज्यादातर जो है वो मुसलमान खा जाते हैं उसको।
मुसलमान खा जाते हैं। हिंदू OBC को वहां मौका ही नहीं मिल रहा है। जब ये शिकायत आई तो 2023 में नेशनल बैकवर्ड कमीशन की तरफ से एक टीम गई, वहां पे बाकायदा सर्वे किया कि भाई कितनी नौकरियां मिल रही है, क्या हो रहा है, नहीं हो रहा है। तो वहां मालूम चला कि यहां तो न सिर्फ मुसलमानों को बल्कि रोहिंग्यास, बांग्लादेशी मुसलमान, इन सबको जो है नौकरी देने का एक बड़ा एक सिस्टम बना दिया गया। बंगाल के लोग बोलेंगे नहीं, बंगाल के पत्रकार भी बोलेंगे नहीं, लेकिन वहां के अधिकारी बताते हैं, पुलिस वाले भी बताते हैं, जो सिस्टम से त्रस्त हो गए, बांग्लादेशी आए, रोहिंग्याज आए, तो आप इस जगह के हैं, उसके लिए क्या जरूरी है? जमीन आपके नाम होना है। Mamata Banerjee की पूरी जो सिस्टम है वहां पे एक नए ढंग से लोगों को बिठाया जा रहा है। पहले कांग्रेसी थे, वामपंथी थे, तो बांग्लादेशी और ये सब जो आते थे घुसपैठिए, उनको राशन कार्ड बना दिया, इलेक्टोरल कार्ड बना दिया, ये अपना अपना नौकरी वोकरी कर रहे हैं। और यहां क्या सिस्टम शुरू हो गया है कि वो यहां आते हैं तो वन बाय टू स्क्वायर फीट जमीन लिखवा लेते हैं। सब केजरीवाल बन गए। कैसे कहते हैं बेशर्मी कि कहां लिखा हुआ है कि चीफ मिनिस्टर जेल जाएगा तो इस्तीफा देगा, कहीं कानून में नहीं लिखा हुआ है। तो यह भी कहीं नहीं लिखा हुआ है कि जमीन कितनी बड़ी होनी चाहिए। रजिस्ट्रेशन होता है और फिर उसको जो है आप सारी सुविधाएं दे रहे हो। अब हुआ क्या, मालूम चला कि Mamata Banerjee ने जो लिस्ट बनाई 2010 के बाद जो नई लिस्ट आई थी, उसमें जो टोटल OBC कास्ट है 178 है। उस 178 में 119, 119 कौन है? मुस्लिम कास्ट है। मतलब ऑलमोस्ट ऑल कास्ट को जो है आपने मुसलमानों को OBC के तहत दे दिया। एससी नहीं दे सकते, एसटी नहीं दे सकते, क्योंकि उसमें मुसलमानों को नहीं जोड़ा जा सकता। लेकिन OBC के एक लूप होल है, ये ये लूप होल है। इस्लाम में कहां कास्ट सिस्टम है? इस्लाम में कोई कास्ट सिस्टम नहीं होता, तो वहां OBC कैसे आ गए, वहां अपर कास्ट कैसे आ गया, वहां एससी एसटी कैसे आ गए? तो नहीं है। लेकिन फिर भी आपकी ये कास्ट पॉलिटिक्स, ये विश्वनाथ प्रताप सिंह ने जो गंदगी फैलाई है मुसलमानों को OBC लिस्ट में रिजर्वेशन का फायदा, आपने ऑलमोस्ट सारे लोग, और उसका हुआ क्या? हुआ ये कि फिर जब 27% मुसलमान हैं बंगाल में, बाकी सब अदर हैं, हिंदू जो है वहां पे 70% के आसपास है। अब आप ये समझिए, नौकरी निकलती है, मालूम चलता है कि 70-80% जो है मुसलमानी नौकरी खा जा रहा है।
मतलब संख्या कम, रिजर्वेशन ज्यादा, सारे कास्ट को आपने उसमें डाल दिया, तो अब पीआईएल डाल दिया गया। हाई कोर्ट ने देखा, हाई कोर्ट को समझ में आ गया कि ये तो पूरा अन्याय है, तो उन्होंने कहा कि भाई जो लिस्ट जो बनाए हो उसको ही कैंसिल कर रहा हूं, फिर से लिस्ट बनी, फिर से उसका मूल्यांकन होगा। अब Mamata Banerjee कह रहे कि हमको हाई कोर्ट का फैसला नहीं मानना है। तो ये आप समझिए कि इन लोगों ने, और ये सारे काम करेंगे, ये कांग्रेस ही देखिए जिन्होंने कर्नाटक में किया, जो तेलंगाना में करना चाह रहे हैं, राहुल गांधी जो घूम घूम करके कह रहे हैं माइनॉरिटीज के लिए करेंगे, ये सब इसी फॉर्मूले पे जाएंगे। ये तेजस्वी यादव की अकेली सरकार आएगी तो वही मुसलमानों को इस तरह से दिया जाएगा। इन लोगों ने मुस्लिम अपीजमेंट के चक्कर में देश को तबाह करने की ठान ली है।
बिल्कुल, तो जैसे कि सर ने समझाया कि जो ये लिस्ट है इसमें सबसे ज्यादा संख्या मुस्लिमों की है, यही सबसे बड़ी दिक्कत है Mamata Banerjee की।
Mamata Banerjee की तो दिक्कत दो तरह से अभी चल रही है, हिंदू उनके साथ है नहीं और मुसलमान कंफ्यूज्ड हैं इस बात को लेकर कि Mamata Banerjee जिस तरीके से कमजोर साबित हो रही है, हाई कोर्ट पूरी तरीके से नकेल कसे हुए है, ये केंद्र सरकार से दुश्मनी मोल लेके रखी है, तो इसके कारण न दिल्ली में कोई इनका आधार बन रहा है कि कोई भी सुविधाएं ले सके, न यहां पर जो करप्शन के आधार पर मुसलमानों को कुछ सुविधाएं दे रहे थे। ये सिर्फ OBC आरक्षण की बात नहीं है, वहां पर पीएम आवास के तहत लाखों लाख बेहतर स्थिति वाले मुसलमानों को इन्होंने मकान दिया और वो जब पैसा बंद हो गया केंद्र सरकार से तो छटपटाती रही, क्योंकि वहां के मुसलमान इनके ऊपर दबाव बनाते रहे कि जब पीएम आवास का पैसा ही नहीं आ रहा है तो हम उससे फायदा कैसे उठा पाएंगे। तो केंद्र से सामंजस्य खत्म, उसके बाद कोर्ट में आप कोई प्रूफ नहीं दे सकते, कोर्ट आपके ऊपर अंकुश लगाए हुए है और आपकी सरकार जहां पर है वो सरकार भी इतनी कमजोर हो चुकी है कि शाहजहां शेख को उसके घर से उठा ले जाता है और फिर जितने आपके वर्चस्व वाले नेता हैं उन सब के घरों पर ताला लगा हुआ दिखाई पड़ता है, क्योंकि ईडी और सीबीआई साथ में ये जो कोर्ट का आदेश होता है बंगाल पुलिस को भी मजबूर होना पड़ता है उन लोगों के साथ जाने के लिए। तो ये कंफ्यूजन मुसलमानों के बीच है कि क्या अभी Mamata Banerjee का सपोर्ट करें या लेफ्ट और कांग्रेसी का सपोर्ट करें, जो दिल्ली तक हमारी आवाज तो पहुंचाएंगे, कम से कम ये लोग राष्ट्रीय स्तर पर हंगामा खड़ा तो करते हैं। तो इसीलिए ये मुसलमानों के अंदर कंफ्यूजन को देखकर Mamata Banerjee परेशान हैं और इस बौखलाहट में कि कम से कम मुसलमान हमारे साथ हों, वो हिंदुओं के खिलाफ बोलने लगी है, जो पिछले दिनों रामकृष्ण मिशन को लेकर बोल दी, इन हिंदू संतों को लेकर बोल दी कि ये लोग तो भारतीय जनता पार्टी के साथ जुड़े हुए हैं, उनके लिए प्रचार कर रहे हैं। पीएम मोदी ने यह मुद्दा बड़े स्तर पर उठाया और अब बीएचपी वालों ने इसके खिलाफ कंप्लेन भी कर दिया है, याचिका दायर कर दी है। तो यह भी मुद्दा बड़ा होते जा रहा है, हिंदू साथ छोड़ रहे हैं और मुसलमान कंफ्यूज हो गए हैं। इसलिए Mamata Banerjee दिखाने की कोशिश कर रही है कि अभी भी हम मजबूत हैं और इसलिए हाई कोर्ट के फैसले को नहीं मानेंगे। हाई कोर्ट के फैसले को नहीं मानोगी, इसका आधार तो सिर्फ यही है कि सुप्रीम कोर्ट में अपील करोगी। ऐसा तो है नहीं कि हाई कोर्ट के फैसले के बाद सुप्रीम कोर्ट में जाए बिना उसको खारिज करने का अधिकार किसी सरकार को है। तो इसलिए Mamata Banerjee, ये दो फेज का चुनाव है, उसके बीच ऐसे फंस चुकी है कि हताशा और निराशा उनके चेहरे पर दिखाई पड़ने लगा।
बिल्कुल, और जैसे ही हाईकोर्ट का फैसला आया तो Mamata Banerjee ने साफ कहा कि मैं इस फैसले को नहीं मानूंगी, तो अगला कदम सुप्रीम कोर्ट का ही होगा, जाएंगे सुप्रीम कोर्ट, वहां से क्या कुछ राहत मिलेगी?
देखिए, अगला कदम तो मैं नहीं जानता क्या करेंगे, सुप्रीम कोर्ट के अलावा कोई दूसरा है नहीं, लेकिन रिएक्शन देखिए, इधर ब्रेकिंग न्यूज चल रहा है कि हाईकोर्ट ने स्थगित कर दिया है, पूरी लिस्ट को सस्पेंड कर दिया है, खत्म कर दिया है, निरस्त कर दिया है। और तुरंत ब्रेकिंग न्यूज ये भी चलने लगा कि वो कहीं बैठी हुई थी, वो कहीं भाषण दे रही थी और तुरंत उनको बताया गया कि ये तो खेला हो गया,
कह रहे कि ये सब कुछ बीजेपी ने कराया है।
हाँ, सब कुछ भी दूर, पूरी दुनिया जो है बीजेपी की वजह से सूरज उगता है, बीजेपी की वजह से सूरज डूबता है, बीजेपी की वजह से बारिश होती है, बीजेपी की वजह से जो है आंधी तूफान आता है। बकवास करना ये लोग बंद करें। अपनी खामियों को जो है छिपाने के लिए हर चीज में बीजेपी कर रहा है। अब दिक्कत क्या है, तुरंत उन्होंने कहा कि भाई हम नहीं मानते, भाई को कंटेम्प्ट डालो उसके ऊपर। कारण क्या, आप इस तरह से पब्लिकली जो है सुप्रीम कोर्ट के, भाई उसका तरीका है कि हमको सुप्रीम कोर्ट का, हाई कोर्ट का फैसला अस्वीकार्य है, नहीं मानेंगे। मानना तो सबको पड़ेगा, सुप्रीम कोर्ट राहत नहीं देगी तो फिर यही फैसला फाइनल हो जाएगा। अब क्यों रिएक्ट की, इसको भी समझ लीजिए। ये बताना ये चाह रहे कि देखो मुसलमानों, हमने तो तुम्हारे लिए ये कर दिया, ठीक, लेकिन दिक्कत क्या है, ये जो फिफ्थ और सिक्स्थ फेज है, इसमें बहुत सारे ऐसे इलाके जहां मुस्लिम वोटर्स जो है वो 25-30% है, वो चला गया इलाका, वो इलाका मुस्लिम बहुल इलाका जहां 50% मालदा, 77% मुर्शिदाबाद, दिनाजपुर, ये सब इलाका चला गया। अब जो है साउथ बंगाल के अंदर चल रहा है ये, यहां हिंदू वोटर्स बहुत अब वहां क्या दिक्कत है? दो चीजें ऑलरेडी नौकरी को लेकर के, Mamata Banerjee बेरोजगारी की बात नहीं कर रही, ध्यान रखिए। क्यों? जहां रोजगार की बात होगी लोग बोले भाई पैसा लेकर के तुम तो नौकरी देते हो। शिक्षक भर्ती घोटाले को लेकर के ऑलरेडी एक गुस्सा, अब ये एक नया मसला सामने आ गया कि हिंदुओं की नौकरी छीन के मुसलमानों को दे रही Mamata Banerjee, यही तो बीजेपी कहते आ रही है और इस चीज के ऊपर मुहर लग गया। अब मुसलमानों की का भी स्टेटस जो है वो खत्म हो रहा है, तो Mamata Banerjee को लगेगा कि भाई मुसलमान नाराज ना हो जाए, वो कहीं कांग्रेस और सीपीएम की तरफ ना चला जाए। और दूसरी तरफ इस फैसला के आने के बाद जो कुछ भी Mamata Banerjee के साथ जो हिंदू जो है वो सिंपैथी रखते थे Mamata Banerjee के लिए, वो भी चुपचाप वोट करके आ जाएंगे, क्योंकि ये तो बिल्कुल ही साबित हो गया जो अमित शाह, योगी आदित्यनाथ, प्रधानमंत्री मोदी कह रहे हैं कि ये लोग आपकी नौकरी छीन के मुसलमानों को, रोहिंग्याज को और बांग्लादेशियों को देंगे, यही तो प्रधानमंत्री ने कहा था। आज का फैसला यही आ गया। तो अभी जो लास्ट टू फेजेस है, ये ऑलरेडी वो इलाके हैं जहां पे टीएमसी को बहुत झटका लगा है, अधिकारी परिवार जो है वो इधर आ गया है। अभी वही वोटिंग होना है नंदीग्राम में, जहां पार्टी जीत गई, ममता हार गई। अब आप Mamata Banerjee भी जिस इलाके में हार सकती है, इस तरह की खबरें आ गई है। आप ये समझिए, Mamata Banerjee की उल्टी गिनती अब शुरू हो गई।
बिल्कुल, अब हिंदू वोटर्स भी Mamata Banerjee की तुष्टिकरण को समझ चुके हैं। दो फेजेस बचे हैं, हिंदू वोटर्स ज्यादा है, Mamata Banerjee के हाथ से कैसे ये चुनाव निकलता जा रहा है?
देखिए, Mamata Banerjee इसी बात से परेशान हैं कि अभी बीजेपी का जो वोटर है वो पश्चिम बंगाल में कई जगहों पर साइलेंट वोटर है, वो अंडर करंट जो चल रहा है वहां पर, इसको लेकर इन्हें दिक्कत हो रही है। जैसे महुआ मोइत्रा की रिपोर्ट सामने आ रही है, कृष्णा नगर से चुनाव लड़ती है और इस बार भी लड़ेंगी, पिछली बार जीत गई थी। इस बार वहां पर उस क्षेत्र में 35% के करीब मुस्लिम जनसंख्या है, मुसलमान 35% है, लेकिन सीपीएम और जो कांग्रेस का गठबंधन है वो कम से कम 20% मुसलमानों को अपने साथ लेकर चल रही है, जो वहां की स्थिति है। और दूसरी तरफ माटुआ समुदाय, समुदाय के जो लोग हैं वो पूरी तरीके से सीएए के बाद और बीजेपी के समर्थन में आ गए, जो 25 से 30% है। अब इस बार महुआ मोइत्रा भी चुनाव हार रही है, ये Mamata Banerjee को ऐसे रिपोर्ट मिल रहे हैं। और दूसरे स्तर पर जहां भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता कम हैं और जहां टीएमसी से डर है, वहां तो ये लोग बोल ही नहीं पाते। लेकिन रिपोर्ट्स आती है कि देखो ये लोग अभी सामने में बोलता नहीं है लेकिन भारतीय जनता पार्टी को वोट देकर आएगा, इसलिए पश्चिम बंगाल में बार-बार अमित शाह बोल रहे हैं 30 प्लस सीटें हम लेकर आएंगे। और यही Mamata Banerjee की परेशानी है कि एक बार लोकसभा में, जैसे पिछली बार भारतीय जनता पार्टी ने इनकी संख्या कम कर दी, 18 और 22 हो गए, अब इस बार उससे कम हुआ तो आगे विधानसभा चुनाव से पहले तो पार्टी के नेता छोड़कर जाने लगेंगे, पार्टी टूटने लगेगी। हो सकता है कि अगले चुनाव तक ये पार्टी आधा से ज्यादा टूट जाए और Mamata Banerjee को बीच में ही गद्दी छोड़ना पड़े, मध्यावधि चुनाव हो जाए। ऐसी स्थितियों से ममता को डर लग रहा है और यही वजह है कि बार-बार कहती हैं हम कहीं नहीं जाने वाले हैं, हम तो यही सत्ता पर बैठे रहेंगे और ये हाई कोर्ट के फैसले को इंप्लीमेंट नहीं होने देंगे।
जी बिल्कुल, वो कुछ भी कहती रहे, लेकिन बंगाल में जो साइलेंट वोटर्स हैं मुझे लगता है कि वही बहुत बड़ा खेल करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद सर आप दोनों का जुड़ने के लिए।
धन्यवाद।
धन्यवाद।
तो चुनाव से पहले Mamata Banerjee को बड़ा झटका लगा है। Calcutta High Court ने 2010 के बाद से पश्चिम बंगाल में जारी किए गए सभी OBC प्रमाण पत्रों को खारिज कर दिया। कोर्ट ने निर्देश दिया है कि पश्चिम बंगाल पिछड़ा वर्ग आयोग अधिनियम 1993 के आधार पर OBC की नई सूची पश्चिम बंगाल पिछड़ा वर्ग आयोग तैयार करेगी। हालांकि कोर्ट के इस फैसले के बाद Mamata Banerjee ने नाराजगी जाहिर की है। ममता ने कहा है कि मैं कोर्ट के आदेश को स्वीकार नहीं करती हूं। अब देखना होगा ममता आगे इस फैसले के खिलाफ क्या एक्शन लेती है। इस पर आप अपनी राय कमेंट कर लिखें। देखते रहिए capital tv. नमस्कार।